नमस्कार, NAGPUR_HULCHUL में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं NAGPUR के विविध हलचल पर।
हाल ही में जिलाधिकारी व महाराष्ट्र पर्यटन विकास निगम ने शहर की विभिन्न संस्थाओं के साथ एक बैठक आयोजित कर सभी संस्थाओं से क्षेत्रीय पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सुझाव आमंत्रित किए थे, जिसके अंतर्गत NAGPUR रेसिडेंशियल होटल्स एसोसिएशन के प्रतिनिधिमंडल ने अध्यक्ष तेजिंदर सिंह रेणु के नेतृत्व में जिलाधिकारी विमला आर से मिलकर क्षेत्रीय पर्यटन को बढ़ाने हेतु सीताबर्डी किला, राजभवन, मनसर स्थित वाकाटक राजधानी व रामटेक स्थित कपूर माता मंदिर आदि को पर्यटन स्थलों में शामिल करने का सुझाव ज्ञापन सौंपा। भेंट के दौरान एनआरएचए के उपाध्यक्ष इंद्रजीत सिंह बावेजा व डॉक्टर गणेश गुप्ता व कार्यकारिणी सदस्य अजय जायसवाल उपस्थित थे। एनआरएचए के अध्यक्ष तेजिंदर सिंह रेणु ने कहा कि पूर्व में भी प्राधिकरण द्वारा इसी प्रकार का प्रयास किया गया है तथा प्राधिकरण द्वारा चुने गए पर्यटन स्थलों में विशेष आकर्षण न होने से योजनाएं सफल नहीं हो पाई। रेणु ने कहा कि NAGPUR में ही हमारे पास 19वीं सदी में निर्मित सीताबर्डी किला है, जिसका अंग्रेजों के समय में युद्ध के साथ ही पर्याप्त इतिहास भी है, जिसे मुश्किल से कुछ हजार लोगों ने ही देखा है। अतः इन स्थानों को औपचारिक तरीके से पर्यटन स्थलों में शामिल करने की आवश्यकता है। इतवारी धारस्कर रोड श्री वेंकटेश मंदिर में प्रतिवर्षानुसार इस वर्ष भी छप्पन भोग अन्नकूट महोत्सव आज 11 नवंबर को आयोजित है, जिसमें आरती शाम 4 बजे व छप्पन भोग दर्शन भक्तगण कर सकेंगे। शाम 6:30 बजे से रसीदानुसार पैकेट पैकिंग प्रसाद वितरण होगा। कोरोना का प्रोटोकॉल, मास्क और उचित दूरी के नियम लागू होंगे। यह जानकारी मंदिर ट्रस्ट के सदस्यों ने श्रद्धालुओं को दी है। जमाते इस्लामी हिंद NAGPUR नॉर्थ वेस्ट के तत्वावधान में यंग एंटरप्रेन्योर फेस्टिवल 2021 के तहत 13 नवंबर को शाम 4:30 बजे से जाफरनगर के ईदगाह ग्राउंड में कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम की व्यवस्थापिका बेनजीर खान ने बताया कि यह फेस्टिवल यंग ट्रांसफॉर्मर्स के तहत आयोजित एक वर्कशॉप सीरीज की परिणति है, जिसमें 10 से 15 वर्ष के बच्चे विभिन्न प्रकार की भूमिकाएं प्रस्तुत करेंगे। इस कार्यक्रम का उद्देश्य बच्चों और युवाओं के बीच उद्यमिता मूल्यों को विकसित करना, संचार और बातचीत कौशल, पार्श्व और तार्किक सोच, नेतृत्व के अलावा खेलकूद को बढ़ावा देने से है। यहाँ ऐसी कुछ परियोजनाओं को भी प्रदर्शित किया जाएगा जिनमें सैद्धांतिक पहलू नहीं है। स्क्रिप्ट, ड्रामा, हास्य व्यंग, नशीद, शैतान के साथ साक्षात्कार के अतिरिक्त विभिन्न प्रकार के प्रदर्शन आयोजित किए जाएंगे। आरंभ से ही बच्चे खानपान के स्टॉल लगाएंगे। फेस्टिवल में प्रमुख अतिथियों के रूप में जिला collector R Vimala, CTO Delaplex software doctor Rizwan Ahmed, जिला महिला एवं बाल विकास अधिकारी अपर्णा कोल्ले, रायसोनी विश्वविद्यालय की निदेशक डॉक्टर सोफिया अंसारी, नीति आयोग के सदस्य मोइन काजी और जमाते इस्लामी हिंद NAGPUR के शहर अध्यक्ष डॉक्टर अनवर सिद्दीकी उपस्थित रहेंगे।
Nagpur शहर में प्रस्तावित भारतीय खेल प्राधिकरण साई की साइट पर अतिक्रमण करने वालों का पुनर्वास आसपास के सात एकड़ भूमि में किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर की मौजूदगी में दिल्ली में विशेष बैठक हुई। बैठक में शहर के महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायकगण प्रवीण दटके, विकास कुंभारे, कृष्णा खोपड़े, NAGPUR सुधार प्रन्यास के अध्यक्ष मनोज कुमार सूर्यवंशी, निगम के अतिरिक्त आयुक्त दीपक कुमार मीना, नगर निगम के खेल अधिकारी पीयूष आम्बुलकर, द्रोणाचार्य और अर्जुन पुरस्कार विजेता विजय मुनीश्वर ने भाग लिया। इस मौके पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से साई के कार्य में आ रही बाधाओं को दूर कर कार्य में तेजी लाने का अनुरोध किया। NAGPUR शहर के वाठोड़ा क्षेत्र में चौरासी एकड़ भूमि में साई का केंद्र प्रस्तावित है, किंतु इस जगह पर अतिक्रमण के कारण यह काम नहीं हो सका। केंद्र सरकार द्वारा साई के पूरे स्थल पर सुरक्षा दीवार बनाने के लिए फंड उपलब्ध कराया गया था, लेकिन अतिक्रमण के कारण ऐसा नहीं किया जा सका। इस संबंध में NAGPUR नगर निगम की सभा में अतिक्रमणकारियों के पुनर्वास के संबंध में एक प्रस्ताव पारित किया गया है। आज अस्तांचल भगवान सूर्य को पहला अर्घ्य दिया गया। नहाए खाए खरना के बाद छठ व्रत की शुरुआत हुई। उत्तर भारतीय सभा के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष उमाकांत अग्निहोत्री, विदर्भ अध्यक्ष डीबी सिंह व जिला अध्यक्ष रामप्रताप शुक्ला, छठ पूजा समिति के अध्यक्ष राकेश सिंह ने बताया कि आज अस्तांचल भगवान सूर्य को पहला अर्घ्य देकर आस्था व श्रद्धा के साथ नतमस्तक होकर श्रद्धालुओं ने छठ मैया से सुख संपत्ति, परिवार व व्यवसाय के लिए आशीर्वाद मांगा। श्रद्धालुओं में यह विश्वास है कि यदि छठ मैया की विधि विधान के अनुसार पूजा की जाए तो हर मनोकामनाएं पूर्ण होती है। उत्तर भारतीय सभा ने छठ व्रतियों का पुष्प वर्षा कर स्वागत किया। इस समय श्रद्धालुओं ने भाविक होकर कहा कि काश ऐसा ही सभी पर्व और त्यौहार उत्तर भारतीय सभा के साथ साथ अन्य संस्थाएं मनाएं तो जहां पर्व की महत्ता बढ़ती है वहीं समाज को बिन मांगे सब कुछ मिल जाता है। आज सुबह सूर्य उदय के समय दूसरा अर्घ्य देकर वह छठ मैया के विधि विधान से पूजा कर उपवास छोड़ेंगे। अंबाझरी तालाब पर छठ व्रतियों को पूजा सामग्री व फल वितरण किया जाएगा। प्रसाद के रूप में केला और सेब, दूध, चाय और कॉफी की व्यवस्था की गई है। अधर्म को समाप्त करने के लिए राम रूपी धर्म अवतार लेते हैं। यह उद्गार विंध्य पीठाधीश्वर बालयोगी अंतर्राष्ट्रीय संत संजय महाराज ने व्यक्त किए। अखिल विश्व सरयूपारीण ब्राह्मण महासभा की ओर से अमृत भवन उत्तर अंबाझरी मार्ग में आयोजित श्री राम कथा के चतुर्थ दिन का पुष्प पिरोते हुए संत संजय महाराज ने कहा कि जब जब होई धर्म के हानि, वाढ़ई असुर अधम अभिमानी, अर्थात जब अधर्म की व्याप्ति होती है तब राम रूपी धर्म का प्रादुर्भाव होता है। जब जब इस धरा पर अत्याचार, अनाचार, व्यभिचार, पापाचार की वृद्धि होती है तब तब वह निर्गुण निराकार ब्रह्म शगुन साकार के रूप में अवतरित होता है। राम विग्रहान धर्म अर्थात राम स्वयं धर्म के विग्रह है। कथा के मुख्य यजमान महासभा के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष रामनारायण मिश्र व सावित्री मिश्र, राजेश प्रसाद पांडे व शशिकला पांडे, रविंद्र कुमार पांडे व अरुणा पांडे है। बुधवार के नितिन तिवारी तथा केशवकांत तिवारी यजमान थे। रामकथा का समय प्रतिदिन दोपहर चार बजे से शाम के सात बजे तक रहेगा। आज भरत मिलाप, कल 12 नवंबर को हनुमान चरित्र व सुंदरकांड होगा। परसों 13 नवंबर को कथा में श्री राम राज्याभिषेक के बाद शाम पाँच बजे पूर्णाहुति, रात को आठ बजे महाप्रसाद होगा। भारत सरकार ने भगवान बिरसा मुंडा की जन्मतिथि के अवसर पर 15 से 27 नवंबर 2021 तक पूरे देश में विविध प्रकार के समारोह व आयोजन किए जाने का निर्णय लिया है। भारत के जनजातीय समाज में भगवान और धरती बाबा के नाम से पहचान रखने वाले भगवान बिरसा मुंडा प्रतिरोध और सुबोध के स्वातंत्र्य आंदोलन के अप्रतिम नायक है। अठारह से लेकर 1900 तक अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध करने वाले इस महान क्रांतिकारी ने न केवल जनजातीय समाज को राजनीतिक स्तर पर संगठित कर अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध किया, अपितु सामाजिक स्तर पर अंधविश्वास और पाखंडों से मुक्त करते हुए शिक्षा, जागरूकता एवं समाज को संस्कारित करने का काम किया। अठारह में इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के विरुद्ध अठारह से लेकर 1900 तक हुए संघर्ष ने उलगुलान का आगाज किया और रणबांकुरे वनवासियों ने तीरों से अंग्रेजों पर आक्रमण कर डाला। संघर्ष, स्वाभिमान और शहादत की इस महनीय परंपरा के प्रतीक है भगवान बिरसा मुंडा। भारत सरकार के इस निर्णय का स्वागत करते हुए महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि 15 से 27 नवंबर तक विश्वविद्यालय विविध कार्यक्रमों का आयोजन करेगा। श्री ओसवाल पंचायती Nagpur द्वारा ज्ञान पंचमी के पावन पर्व पर चोरडिया ओसवाल भवन इतवारी में हर्षोल्लास के साथ ज्ञान पंचमी के पावन अवसर पर जैन विधि से महालक्ष्मी पूजन संस्था के अध्यक्ष सुभाष कोटेचा के हस्ते महामंत्री मनीष छल्लानी, उपाध्यक्ष विजय बांठिया, मंत्री प्रकाश डागा, राकेश कोठारी, कोषाध्यक्ष संतोष गिलेड़ा सहित कार्यकारिणी सदस्य संजय कोठारी, शीतल श्री श्रीमाल, सोहन झामड़, मितेश कटारिया सहित संजय सोनी, सुधीर बैदमुथा आदि की उपस्थिति में किया गया। जिला कलेक्टर विमला आर ने विभिन्न विभागों को देश की आज़ादी के अमृत महोत्सव को लेकर शुक्रवार तक अपनी संकल्पना प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा कि इसमें राज्य और केंद्र सरकार के सभी विभागों को भाग लेना आवश्यक है। प्रत्येक विभाग को वर्षभर इस संबंध में अपनी अवधारणाओं के कार्यान्वयन की योजना बनानी चाहिए। ये कार्यक्रम पूरे जिले में अपेक्षित है और ग्राम स्तर से लेकर तालुका स्तर तक कार्यक्रमों का आयोजन करना आवश्यक है। उन्होंने सुझाव दिया कि शिक्षा विभाग, सांस्कृतिक विभाग, खेल विभाग इसके लिए पहल करे और बड़े आयोजन करे। वे कलेक्ट्रेट के छत्रपति सभागृह में आयोजित स्वतंत्रता अमृत महोत्सव समिति की बैठक में बोल रही थी। बैठक में पुलिस अधीक्षक ग्रामीण विजय कुमार मगर, लोक निर्माण विभाग के कार्यकारी अभियंता जनार्दन भानुसे, डीआरडीए परियोजना निदेशक विवेक इल्मे, उप मुख्य कार्यकारी प्रमिला जाकुलेकर, जिला महिला एवं बाल विकास अधिकारी अपर्णा कोल्ले, एनआईसी के हरीश अय्यर और सभी विभाग प्रमुख उपस्थित थे। कलेक्टर ने कहा कि सभी विभाग प्रमुखों को अमृत उत्सव को क्रियान्वयन के पाँच विषयों में बांटकर कार्यक्रम की योजना बनाकर शुक्रवार तक जानकारी देनी है। पशु रोगों के कारण भविष्य में कोविड जैसे संकट की आशंका है। यह बताते हुए पशुपालन दुग्ध व्यवसाय विकास मंत्री और मापसू के कुलपति सुनील केदार ने कहा कि इस तरह की बीमारियों को मनुष्य में फैलने से रोकने के लिए पशु चिकित्सा में अनुसंधान किए जाने की आवश्यकता है। वे यहाँ वसंतराव देशपांडे सभागृह में आयोजित महाराष्ट्र पशु और मत्स्य विश्वविद्यालय के दसवें दीक्षांत समारोह में बोल रहे थे। वैज्ञानिक और औद्योगिक विभाग के सचिव तथा वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर के महानिदेशक डॉक्टर शेखर मांडे ने दूरदृश्य प्रणाली के माध्यम से समारोह में भाग लिया। कुलगुरु colonel doctor Ashish Paturkar, registrar Sachin Kalantri, अधिष्ठाता doctor S B Upadhyay, doctor P T Jadhav, doctor Wasnik आदि इस समय मौजूद थे। केदार ने कहा कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था में पशुपालन एक महत्वपूर्ण कारक है। महात्मा गांधी द्वारा प्रस्तावित ग्रामीण विकास की अवधारणा को साकार करने के लिए पशुपालन महत्वपूर्ण होगा। पशु और मत्स्य विज्ञान विश्वविद्यालय से स्नातक करने वाले छात्रों को इस क्षेत्र में अनुसंधान करना चाहिए और पशुपालन के साथ साथ पशु रोगों की रोकथाम के लिए उपयोगी शोध पर ध्यान देना चाहिए। ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में पशु चिकित्सा विज्ञान का योगदान महत्वपूर्ण साबित होगा। श्री कृष्ण भगवान की असीम अनुकंपा से श्री क्षेत्र संकटमोचन हनुमान मंदिर वर्धमान नगर में आज आग अन्नकूट महोत्सव का आयोजन किया गया है। महोत्सव अंतर्गत भगवान को छप्पन भोग का भोग लगाया जाएगा एवं आरती शाम को पाँच बजे होगी। तत्पश्चात प्रसाद वितरण रेडी टिफिन के माध्यम से पौने छह बजे से लेकर शाम के आठ बजे तक किया जाएगा। सभी भक्तजनों से संकट मोचन हनुमान मंदिर चैरिटेबल ट्रस्ट वर्धमान नगर के अध्यक्ष शिवकिशन अग्रवाल एवं सभी ट्रस्ट के पदाधिकारियों ने इस अन्नकूट महोत्सव में शामिल होने का निवेदन किया है। सरकार द्वारा जारी किए गए कोविड नियमों का पालन करते हुए यह महोत्सव मनाया जा रहा है। यह जानकारी महोत्सव के प्रमुख संयोजक सत्यनारायण लोया एवं अशोक हांडा ने दी है। British Association of Physician of Indian की ओर से इंग्लैंड में सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें शहर के किंग्सवे हॉस्पिटल के रेडियोलॉजिस्ट डॉक्टर राजू खंडेलवाल को एक्सीलेंस इन लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया। उन्हें मेडिकल क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए सम्मानित किया गया। डॉक्टर खंडेलवाल ने अपनी टीम के साथ मिलकर कोरोना काल में कई मरीजों की जान बचाई। डॉक्टर खंडेलवाल के नेतृत्व में British Association of Physician of Indian ने कई तरह की मेडिकल सुविधाएं दी, जिसकी मदद से कई मरीजों की जान बचाई गई। महज एक वर्ष की अवधि में उनके द्वारा एमआरसीपी, एमआरसीएस जैसे कई महत्वपूर्ण प्रोग्राम लॉन्च किए गए।
केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, मुकेश मंगला ऑफ कजारिया कंपनी, मनीष मेहता के करकमलों से कजारिया एटर्निटी बुटीक का शुभारंभ मेडिकल चौक में किया गया। प्रमुख अतिथि महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायकगण गिरीश व्यास, प्रवीण दटके, कृष्णा खोपड़े, विकास कुंभारे, मोहन मते, पूर्व विधायक अशोक मानकर, अध्यक्ष किशोर पलांदुरकर, नगरसेवक प्रवीण भिसीकर, नगरसेविका उषा पायलट, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ चिटणवीस पूरा प्रभाग शाखा अध्यक्ष प्रसाद गाडे, नितिन खेरापुडे, प्रशांत उमरकर, विलास पाथे, विलास माताड़े, मकरंद भालेराव आदि उपस्थित थे। संचालक सुमत लल्ला जैन, सौरभ जैन, शशांक जैन ने सभी का आभार व्यक्त किया। प्रमुख उपस्थिति संस्थाएं भारतवर्षीय दी जैन महासभा विदर्भ अध्यक्ष सुरेश आगरेकर, महामंत्री दिलीप राखे, जैन राजनीतिक चेतना मंच महामंत्री राजेंद्र धुमाल, नानाजी थेरे, राजाभाऊ कहाते, श्री जैन सेवा मंडल के अध्यक्ष दिलीप गांधी, डॉक्टर चंद्रनाथ भागवतकर, संजय टक्कामोरे, दीपक शेंडेकर, अध्यक्षा रजनी जैन, श्री दिगंबर जैन सेनगढ़ मंदिर अध्यक्ष सतीश पेंडारी, महावीर मंदिर नेहरू पुतला से नरेश जैन रिलायंस, शकुन जैन, महावीर मोठे मंदिर सी ए शरद ठौली, नागदा राजस्थानी जैन समाज, मगन भाई दोषी, सोहनलाल सिंहावत, अध्यक्ष महेंद्र सिंघवी, जयंतीलाल सिंघवी, नरेंद्र जैन, महेंद्र कटारिया, संतोष लल्ला, विमल लल्ला, महेंद्र लल्ला, सुरेंद्र लल्ला, रत्नेश लल्ला, अंशुल लल्ला आदि अनेक संस्थाओं के पदाधिकारी एवं सैकड़ों स्थानीय नागरिक उपस्थित थे। महाराष्ट्र विधान परिषद की सात सीटें 1 जनवरी 2022 को रिक्त हो रही है। इनमें Nagpur से स्थानिक स्वराज्य संस्था द्वारा चुनी जाने वाली एक सीट का भी समावेश है। इसी संदर्भ में कलेक्टर विमला आर ने बुधवार को राजनीतिक दलों की बैठक लेकर आदर्श आचार संहिता के पालन का आह्वान किया। Nagpur के अलावा अन्य जिन जिलों में विधान परिषद की सीटें रिक्त होकर वहां चुनाव होना है, उनमें मुंबई, कोल्हापुर, धुले, नंदुरबार, अकोला, बुल्ढाना, वाशिम, सोलापुर और अहमदनगर जिलों का समावेश है। चुनाव की घोषणा के बाद तुरंत ही इन जिलों में आदर्श आचरण संहिता की शुरुआत हो गई है। इसलिए मतदाताओं को प्रभावित करने वाले किसी भी प्रलोभनों को टालने का आह्वान बुधवार की मीटिंग में किया गया। अन्य चुनाव की तरह इस चुनाव में भी आदर्श आचार संहिता अस्तित्व में होगी, इसलिए कहीं भी आचार संहिता का उल्लंघन नहीं हो, इस बात का ध्यान रखने का निवेदन राजनीतिक दलों से किया गया है। बैठक में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बंडोपंत टेंभुर्णे, प्रोफेसर दिनेश बानाबाकोड़े, भाजपा के रमेश दलाल, राष्ट्रवादी कांग्रेस के अमित श्रीवास्तव, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रकाश बारोकर, अनंत विजय पात्रीकर आदि उपस्थित थे।
दीपावली के पावन पर्व पर पांडव पंचमी के दिन Nagpur शिवसेना पूर्व Nagpur प्रभाग 22 में शाखा नंबर एक गरोबा मैदान, शाखा नंबर दो टेलीफोन चौक, शाखा नंबर तीन सिद्धेश्वर मंदिर ग्राउंड, नंबर चार आदर्श नगर शनि मंदिर, नंबर छः गांधी मार्केट आदि शाखाओं में राजे छत्रपति शिवाजी महाराज को नमन करके महालक्ष्मी जी की दीपोत्सव की रोशनी में पूजा अर्चना की गई। शिवसेना के उपजिला प्रमुख नगरसेवक ज्ञानेश्वर नाना झोड़े एवं शिवसेना परिवार की ओर से आयोजन किया गया था। इस अवसर पर गोपाल नेवलकर, राजेश घिवदोंदड़े, महेंद्र आदिकने, आलोक भगत, भूषण वंजारी, होमेश्वर गेचुड़े, राजू भोयर, सुरेश गणोरकर, रविंद्र श्रीवास, अभिलेश गणेशकर, दीपक देवीकर, विकास दुर्गे, पंकज चंदेल, राहुल धांडे, प्रशांत मोहाड़ीकर, पंकज चंदेल, कार्तिक कोपुलवार, नीलेश कोरडे, अभिजीत खड़गी, नितेश धांडे, महेश चामट, सूरज चाचड़ा, उमेश निखारे, किशोर गावरीकर, राजेंद्र दफरे, सचिन क्षीरसागर, मिलिंद महाजन, आलोक भगत, भूषण वंजारी, दिनेश शिवाले, विक्रांत झाड़े, सारंग अड़सड़, प्रवीण शिलारे, रवि मोंदेकर, सागर कालबंदे, विनायक बदले, हरीश आगरे, नूतन कातुरे, धीरज डहाके, पांडुरंग बोकड़े, मिलन बड़े, शुभम कलबंडे, परेश खंडाईत, मोती नेउलकर, राम नेउलकर, प्रियांश आकरे, मंगेश जोड़े, विशाल क्षीरसागर, मनीष चोंदे, अमित ठाकुर, नितिन चोंदे, गिरीश पोरेड्डीवार आदि शिवसैनिक उपस्थित थे। विदर्भ के तरह लाख व्यापारियों की शीर्ष व अग्रणी संस्था Nag Vidarbha chamber of commerce NVCC के उपाध्यक्ष व बिजली समिति के संयोजक फारूक अकबानी के साथ प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों ने ऊर्जा मंत्री नितिन राउत एवं एमएससीडीसीएल के चीफ इंजीनियर दिलीप दोड़के को बिजली विभाग द्वारा पाँच हजार रुपये से अधिक राशि के बिल सिर्फ चेक या ऑनलाइन भरने के नियम के कारण हो रही परेशानियों के मद्देनजर ज्ञापन सौंपा। उन्होंने दिलीप दोड़के को बिजली बिलों के चेक या ऑनलाइन भरने के नियमों से हो रही परेशानियों से अवगत कराते हुए बताया कि बिजली उपभोक्ताओं को इससे बिलों का समय पर भुगतान करने में बहुत परेशानी हो रही है। आज तक बिजली विभाग द्वारा बिलों का भुगतान नकद में स्वीकार किया जा रहा था। वर्तमान में यदि कोई ग्राहक बिल भरने की अंतिम तारीख निकल जाने के बाद चेक से भुगतान करता है तो बिजली विभाग चेक क्लियर होने तक उस ग्राहक की बिजली पुनः शुरू नहीं करता, जिससे आम जनता को परेशानी होती है। चेक या ऑनलाइन माध्यम से जमा करने के इस नियम तथा आर्थिक परेशानियों के कारण अधिकांश ग्राहक चाहते हुए भी अपना बिजली का बिल समय पर नहीं भर पा रहे हैं। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर भी होगा। टीकाकरण शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी।
इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बुधवार को 38 मंगल कार्यालय, 27 मंदिर, 8 मस्जिद, 55 स्कूल कॉलेज और 9 अन्य धार्मिक स्थलों का निरीक्षण किया। कुल मिलकर एक प्रतिष्ठानों का निरीक्षण किया गया। वहां उपस्थित लोगों को मनपा क्षेत्राधिकार के अंतर्गत लागू कोविड नियमों और टीकाकरण प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई। साथ में यह भी चेतावनी दी गई कि कोई नागरिक यदि संबंधित प्रतिष्ठान के अनुसार दोनों या कम से कम एक डोज लेकर नहीं आता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने यह कार्रवाई की। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम की विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2425 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर एक लाख छियासठ हजार आठ सौ पचास रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत 17 मामलों में 19 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे अड़तालीस हजार दो सौ पचहत्तर रुपये का सामान जब्त किया गया है। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें। ठाकरे सरकार ने पिछले दो साल में कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट शुरू नहीं किया है, लेकिन गुंठेवारी एक्ट के तहत नियमितीकरण शुल्क को छप्पन रुपये से तीन गुना बढ़ाकर एक सौ सड़सठ रुपये कर दिया है। हालांकि शहर विकास मंत्री एकनाथ शिंदे ने गुंठेवारी एक्ट की अवधि 2001 से बढ़ाकर 2020 तक कर दी है, लेकिन सरकारी जीआर के जरिए नियमितीकरण शुल्क को तीन गुना बढ़ाकर लोगों के जेबों से राज्य सरकार ने अपना खजाना भरने में तत्परता दिखाई है। दीपावली की पूर्व संध्या पर केंद्र सरकार ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों को कम करने के लिए कदम उठाए हैं, लेकिन दूसरी ओर जिस राज्य सरकार से नागरिकों को अच्छी खबर की उम्मीद थी, उसी सरकार ने यह अनुचित नियम लागू किया है। अपने पसीने से कमाए पैसे से एक एक रुपया जोड़कर नागरिकों ने लेआउट मालिकों से प्लॉट खरीद लिए, रजिस्ट्री करवा लिया और Nagpur सुधार प्रन्यास की ओर से नियमितीकरण करवाई जाएगी यह अपेक्षा करते थे, लेकिन इस प्रकार अनुचित तरीके से बढ़ोतरी करने से नागरिक कैसे इस पैसे का इंतजाम करेंगे, यह प्रश्न उत्पन्न हो गया है। ठाकरे सरकार नागरिकों को लूटने का काम कर रही है, विधायक कृष्णा खोपड़े ने कहा।
तो Nagpur_HULCHUL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।